हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि voter ID का डिटेल आप कैसे चेक करेंगे या आप अपने voter ID का डिटेल इंटरनेट से कैसे डाउनलोड करेंगे, वो भी बिल्कुल फ्री, कोई भी शुल्क नहीं लगता इसका। और आप चाहें तो अपने voter ID का डिटेल चेक करके इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं कि आपका voter ID सही है या गलत है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अभी तक आपने हमारा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें और वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपके पास एक voter ID होना चाहिए, या voter ID ना भी हो तो आपको ठीक-ठीक डिटेल आपको पता होना चाहिए voter ID का। जैसे कि आप चाहे तो आप voter ID by name भी सर्च कर सकते हैं डिटेल डाल के, और आप चाहें तो voter ID पे जो एपिक नंबर होता है, voter ID का नंबर जिसे बोलते हैं, वो डाल के भी आप अपने voter ID कार्ड को वेरीफाई कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और यहाँ पे टाइप करेंगे लिंक बार में N V S P dot I N और एंटर कर देंगे। एंटर करने के साथ ही आपको राष्ट्रीय मतदाता सेवा portal, national voter service portal खुल के आएगा और इसका इंटरफेस इस तरह से दिखेगा। क्योंकि आप यहाँ से इस पोर्टल पे आने के बाद आपको कई तरह की फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं, जैसे voter ID अप्लाई कैसे करते हैं, voter ID का जो लिस्ट होता है उसको कैसे निकालते हैं, और voter ID से रिलेटेड कई ऐसी चीज़ें हैं जो यहाँ पे मिल जाती हैं। ठीक है, तो हम बेसिकली यहाँ पे चर्चा करेंगे कि voter ID को हम सर्च कैसे करेंगे नेट पे, या voter ID को वेरीफाई कैसे करेंगे कि हमारा voter ID सही है या गलत है। तो हम लोग यहाँ पे जो पीले कलर का दिख रहा है सर्च इन इलेक्ट्रल रोल, तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे और इस तरह से टाइप करने के साथ ही एक न्यू टैब ओपन होगा और इसमें हमें इस तरह से डिटेल मिल जाएगा।
यहाँ पे विवरण के द्वारा भी voter id का डिटेल सर्च कर सकते हैं और हम एपिक नंबर के द्वारा भी voter id का डिटेल सर्च कर सकते हैं। ठीक है, तो पहले हम विवरण के द्वारा ही डिटेल सर्च करेंगे। जैसे यहाँ पे नेम डालना है, फादर्स नेम डालना है, एज पता हो तो एज ईयर में सेलेक्ट कर लीजिए या डेट ऑफ बर्थ कंफर्म पता हो तो वो भी डाल लीजिए। उसके बाद जेंडर सेलेक्ट करना है और स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और विधान निर्वाचन क्षेत्र, विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र, तो इसको हम जल्दी जल्दी एंटर कर लेते हैं। और उसके बाद हमें यहाँ पे जो कैप्चा कोड है इसको फिल करना है और सेम कैप्चा कोड फिल होना चाहिए। आप चाहें तो इसको रिफ़्रेश भी कर सकते हैं और नहीं चाहें तो रिफ़्रेश ना करें। यहाँ पे उसके बाद सर्च के बटन पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे जो कुल परिणाम इधर नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स ऐसे दिखा रहा है, यहाँ पे आपको आपका डिटेल दिखना शुरू हो जाएगा और यहाँ से आप अपने voter id का डिटेल चेक कर सकते हैं। व्यू डिटेल पे क्लिक करके यहाँ पे देखिए हमें पूरा डिटेल दिखना शुरू हो गया, नेम, फादर्स नेम और यहाँ पे जो पोलिंग बूथ होता है वो सब एड्रेस दिखा रहा है। और यहाँ से आप चाहें तो इस स्लिप को प्रिंट भी कर सकते हैं। यहाँ लिखा है Voter प्रिंट Voter इन्फॉर्मेशन। उसके बाद इसको डाउनलोड कर लीजिए और यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि voter id हम Voter एपिक नंबर से सर्च कैसे करेंगे या voter ID नंबर से सर्च कैसे करेंगे। तो चलिए इसको भी हम देख लेते हैं। Voter ID एपिक नंबर से सर्च करने के लिए हम सर्च बाय एपिक नंबर वाले टैब पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम एपिक नंबर एंटर करेंगे या voter ID जिसको बोलते हैं, voter ID नंबर जिसको बोलते हैं, इसको एंटर कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद एक कैप्चा फिल करना है और सर्च के बटन पे क्लिक कर देना है। और इस तरह से आपको डिटेल वैसे ही मिल जाएगा जैसे बाय नेम हमने सर्च किया था वहाँ पे मिला था। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसी तरह की ट्रिक्स और टिप्स से भरी वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए। ये वीडियो अधिक से अधिक अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। तब मिलते हैं फिर अगली वीडियो में इसी तरह की नई ट्रिक्स और टिप्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।